Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number four, find the greatest number of five digits which is a perfect square. चलिए सॉल्व करते हैं। तो हम पहले निकालेंगे कि फाइव डिजिट्स का जो greatest number होता है वो क्या होता है। तो we know that we know that the greatest number of greatest number of five digits five digits is uh, 99,999. This is the number which is greatest number of five digits. Okay? लेकिन हमें बताना क्या है, फाइव डिजिट्स का greatest number बताना है, लेकिन वो perfect square होना चाहिए। But this number is not a perfect square. तो हमने तो ये निकाल लिया कि greatest number of five digits जो होता है वो होता है 99,999, बट perfect square भी उसमें प्रॉपर्टी होनी चाहिए उस नंबर में। तो ये greatest number है लेकिन perfect square नहीं है, तो हमें इसे perfect square बनाना पड़ेगा। अब इसको perfect square बनाना पड़ेगा तो क्या करना होगा, तो दो तरीके हैं हमें perfect square बनाने के लिए किसी नंबर को, या तो उसमें से कुछ हम सब्ट्रैक्ट कर दें या फिर कुछ इसमें ऐड कर दें। तो लेकिन हम इसमें ऐड नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि इसमें ऐड करके बनाएंगे तो वो six digits का नंबर हो जाएगा और हमें बस निकालना है फाइव डिजिट का नंबर ही, तो इसीलिए यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करके निकालना पड़ेगा, राइट। तो सब्ट्रैक्ट करके निकालने में बड़ी आसान है यदि आपने क्वेश्चन नंबर टू देखा होगा तो। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। तो पहले हम Long division method से क्या करेंगे, इसको देखेंगे कि रिमाइंडर क्या आ रहा है। जो रिमाइंडर आएगा लास्ट में वही रिमाइंडर हमें सेपरेट करके इसमें से माइनस करके और वो निकाल लेंगे वो नंबर जो perfect square बनेगी। तो यहाँ पर हम पेयर बना लेते हैं, दो पेयर यहाँ बना, यहाँ बना, ए बना। तो हम पहले लेंगे थ्री से, थ्री प्लस थ्री, थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, यहाँ पर कैंसिल आउट हो गया। अब ये नाइन्टी नाइन उतर गया, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स। तो यहाँ पे दो बार ले नहीं सकते, एक ही बार ले जाएंगे तो वन से ले जाएंगे यहाँ पर, मीन्स हो जाएगा वन एंड सिक्स। माइनस करेंगे नाइन में से वन एट हो जाएगा और नाइन में से सिक्स जाएगा थ्री हो जाएगा थर्टी एट, और नाइन्टी नाइन यहाँ पर उतर गया फिर से। अब यहाँ हो जाएगा सिक्सटी टू। अब किससे ले जाएंगे तो सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स होता है तो सिक्स टाइम्स में चला जाना चाहिए। ओके, सिक्स सिक्स में तो सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स का सिक्स थ्री कैरी ओवर एंड सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एंड थ्री फिफ्टीन का फाइव वन कैरी ओवर एंड सिक्स जा थर्टी सिक्स एंड वन थर्टी सेवन।
माइनस करिए, नाइन में सिक्स जाएगा थ्री एंड नाइन में से फाइव जाएगा फोर एंड एट में से सेवन जाएगा वन, वन फोर्टी थ्री। अब वन फोर्टी थ्री यहाँ पर क्या बच गया लास्ट में, रिमाइंडर बच गया। अब ये फिर से कैंसिल आउट नहीं हो पाएगा किसी से, तो इसका मतलब कि वन फोर्टी थ्री ये रिमाइंडर बच रहा है और हमें इसको perfect square बनाना है, तो ये वन फोर्टी थ्री रिमाइंडर नहीं बचना चाहिए, बल्कि यहाँ पे जीरो जीरो बचना चाहिए। तो ये जीरो जीरो तब आएगा जब हम रिमाइंडर को माइनस कर दें इस नंबर में से। यदि हम 99,999 में से यदि माइनस कर देंगे 143, तो हमें वो नंबर मिल जाएगा फाइव डिजिट्स का लार्जेस्ट नंबर, greatest number, जो perfect square भी होगा। ठीक है, clearly we must subtract 143 from 99,999 to make it a perfect square. Okay, तो 143 हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा, इक्वल टू मिल जाएगा हमें 99,999 माइनस 143, ये मिलेगा 6, 9 में से 3 जाएगा 6 एंड 9 में से 4 जाएगा 5 एंड 9 में से 1 जाएगा 8 और यहाँ पे 99, means 99,856 is the number of, is the greatest number of 5 digits which is a perfect square. Hence 99,856 is the greatest number of 5 digits which is a perfect square. Okay, तो यही आपका आंसर है। होप कि आपको समझ में आ गया होगा, तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों शेयर करिएगा और thank you so much for watching. यदि आप कमेंट कर लेंगे एक तो मेरे लिए अच्छा रहेगा, एक थोड़ा सा अच्छा वाला कमेंट दे दीजिए। Thank you so much again, bye.